Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, दिन के दो बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेते हैं जिसमें हम लोग जनरल स्टडीज़ के अलग अलग सब्जेक्ट्स को यहाँ पे पढ़ते हैं। मंडे से लेकर सैटरडे तक ये सारे जो एपिसोड्स होते हैं इसके अंदर हम लोग जनरल स्टडीज़ के जो जो सब्जेक्ट्स हैं जैसे art and culture, history, geography, science and technology, polity, इन सारी चीज़ों, Economy, इन सारे सेशंस पर बात करते हैं। सैटरडे के दिन ये आपको पता है कि कौन सा सेशन होता है, तो सैटरडे के दिन हम Geography पढ़ते हैं। तो आज Geography का टेंथ नंबर लेक्चर है जिसमें हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट जो इंडिया का है फिजियोग्राफिकली, जिसको कहा जाता है पेनिनसुलर पार्ट या peninsular india, उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसको peninsular plateau भी कहा जाता है, जो कि इंडिया का सबसे ओल्डेस्ट पार्ट है, सबसे पुराना जो भूस्थल है भारत का, उसी को क्या कहा जाता है, प्रायद्वीप कहा जाता है। तो आज हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस भी आपके फ्रेम होते हैं, तो उनको भी हम देखेंगे और हमारे क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से करेक्ट हो, हमें एग्जाम्स में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिले, इस तरीके से हम इस चीज़ को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो गुड आफ्टरनून एवरीवन, जितने लोग हैं मेरे साथ बहुत अच्छे से ये टॉपिक को देखेंगे। सबसे पहले एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, पेनिनसुलर वर्ड क्या है, प्रायद्वीप जिसको कहा जाता है वो क्या है, उसके बाद सारे एस्पेक्ट्स को देखते चलेंगे। ये लाइव सेशन रहेगा, किसी भी तरह का कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो शुरू करते हैं सेशन। उससे पहले कोई भी तरह के डाउट्स हैं तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। देखते हैं, तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है, आज हमारा जो टॉपिक है वो है peninsular india. तो पेनिनसुलर वर्ड में एक वर्ड आता है पेनिनसुला, जिसको हिंदी में क्या कहा जाता है, प्रायद्वीप। तो सबसे पहली चीज यही आएगी दिमाग में कि भाई किस चीज को पेनिनसुला कहा जाए, किस चीज को प्रायद्वीप कहा जाए। तो इसका सिंपल सा आंसर है भाई, प्रायद्वीप वो पार्ट होता है जो तीन तरफ से, थ्री साइड से किससे कवर्ड हो, वाटर से, और एक तरफ ज्वाइन हो लैंड से। मतलब ये एक ऐसा हिस्सा है जो तीन तरफ से किससे घिरा हुआ है, जल से, वाटर बॉडी से, और एक तरफ कनेक्टेड है लैंड पार्ट से, भूमि के भाग से। तो इस तरह की चीज को आप क्या कह देते हो, उसको आप कह देते हो प्रायद्वीप या फिर पेनिनसुला। तो ऐसे ही इंडिया के अंदर भी एक पार्ट है जो कि कुछ इसी तरह के स्ट्रक्चर में देखने मिलता है, तो हम उसको भी नाम क्या दे देते हैं, उसको प्रायद्वीप बोल देते हैं या पेनिनसुला बोल देते हैं। तो कभी भी आपको ये वर्ड आएगा तो आप याद रखेंगे कि पेनिनसुला क्या है। पेनिनसुला या प्रायद्वीप एक ऐसा पार्ट है जो तीन तरफ से लैंड से कवर्ड होता है, वाटर से कवर्ड होता है, और एक तरफ किससे कनेक्टेड होता है, लैंड से कवर जो है कनेक्टेड होता है, <clears throat> वाटर से कवर्ड हो। बिल्कुल, ये तीन तरफ से वाटर से कवर्ड है। इंडिया के पास हम लोग पढ़ ही चुके हैं 7517 किलोमीटर्स की वाटर बाउंड्रीज है, 15,200 किलोमीटर्स की लैंड बाउंड्री है। तो हमारा इंडिया जो है मेजरली अलग अलग कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो हमारे पास लैंड बाउंड्री भी है, हमारे पास वाटर बाउंड्रीज भी है। तो हमारे इंडिया का वो वाला पार्ट जो मेजरली तीनों तरफ से ओशियन से कवर्ड है, या फिर यहाँ पे अगर हम बात करें, ये है आपका बे ऑफ बंगाल, ये आपका अरेबियन सी, यहाँ पर है इंडियन ओशियन जिसको हिंद महासागर कहा जाएगा, ये आपका अरब सागर हो जाएगा और ये है आपकी बंगाल की खाड़ी। तो इस तरह की चीज को आप क्या बोल देते हैं, इसको आप पेनिनसुला कह देते हैं। तो इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी पेनिनसुला की? तो peninsula is a piece of land which is surrounded by water on three sides and the fourth side is attached to a larger body of land. India is a peninsula as it is surrounded by Bay of Bengal in the east, Arabian Sea in the west and Indian Ocean in the south. तो वही बात हो गई कि भाई ऐसी, ऐसा कोई भूमि का हिस्सा जो तीन तरफ से तो पानी से घिरा हो, एक तरफ भूमि से जुड़ा हो। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं, प्रायद्वीप भूमि एक ऐसा टुकड़ा है जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है और चौथा पक्ष भूमि के एक बड़े शरीर से जुड़ा हुआ है। भारत एक प्रायद्वीप है क्योंकि ये पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर और दक्षिण में हिंद महासागर से घिरा हुआ है। तो हम इसको क्या कहेंगे, प्रायद्वीप कहेंगे। तो हमारे प्रायद्वीप में बताया जाता है कि ये जो पार्ट है ये क्या है, एक प्लेट्यू पार्ट है। प्लेट्यू का मतलब पठारी हिस्सा है, तो इसलिए हम इंडिया के अंदर इसको peninsular plateau बोल देते हैं। peninsular plateau का मतलब आपका प्रायद्वीप पठार जो है ये क्षेत्र है। तो इस पेनिनसुला के बारे में हम लोग आज समझने वाले हैं कि भाई इनमें क्या-क्या आता है। तो इसके अंदर आपको बहुत सारी चीजें नई-नई पता चलेंगी, तो इन पर थोड़ी सी नजर डालते हैं। तो देखा जाए तो इंडिया के अंदर ये वाला जो रीजन दिख रहा है आपको, इस वाले रीजन को आप पूरा कंसिडर करेंगे तो ये पूरा हिमालयाज है, ये हिमालय है। तो इसको आप क्या बोल देंगे, ये है आपका माउंटेन रीजन, मतलब ये पहाड़ी क्षेत्र है। इसके बाद अगर हम इस तरफ वाला पार्ट कवर करें तो ये जो है पूरा का पूरा रीजन, इस तरफ भी थोड़ा सा रीजन, ये आपका मरुस्थल है, जिसको डेजर्ट कहा जाएगा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर देखते हैं, ये उत्तर प्रदेश वाला रीजन जहाँ से गंगा निकलती है, यहाँ से ब्रह्मपुत्र आती है, तो यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा प्लेन है, यहाँ पर गंगा प्लेन है और यहाँ पर पंजाब हरियाणा प्लेन आ जाता है। तो ये प्लेन एरिया है। प्लेन एरिया का मतलब ये मैदानी क्षेत्र हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो ये है कोस्टल प्लेन्स। ये वाले रीजन को आप क्या कहेंगे, कोस्टल प्लेन्स।
और कोस्टल प्लेन्स जो होते हैं उनको ही कहा जाता है तटीय मैदान। ये क्या होते हैं? तटीय मैदान होते हैं। तो और एक पार्ट और भी होता है जिनको आइलैंड्स कहा जाता है। तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको क्या पढ़ाया था? आइलैंड्स पढ़ाए थे, भारत के द्वीप पढ़ाए थे, और इसके अलावा और भी चीजें पढ़नी है। तो ये जो बचा हुआ पार्ट हो गया आपका कुछ इस तरह का देखने वाला, ये ट्रायंगुलर शेप में, इसी को क्या कह दिया जाता है? पेनिनसुला। तो हमारी जो बात हो रही है इसी प्रायद्वीप के बारे में हो रही है। अब इसके अंदर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। अब पेनिनसुलर पार्ट में क्या पढ़ेंगे आप? तो वही पेनिनसुलर में आप बहुत सारे पार्ट्स पढ़ेंगे। इसमें एक सेंट्रल हाईलैंड है, इसमें केंद्रीय उच्च प्रदेश है, उसको पढ़ना है आपको। इसके अलावा इसी में deccan plateau आ जाता है, उसके बारे में पढ़ना है। और इसमें बहुत सारी चीज़, ये प्लेट्यू पार्ट है, ये पठारी हिस्सा है, तो जिसकी ऊंचाई 300 से 500 मीटर लगभग होती है। और इसी के साइड में जो है हिल्स भी हैं, जिनको वेस्टर्न घाट हिल्स और ईस्टर्न घाट हिल्स कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भाई पेनिनसुलर इंडिया में पढ़ना क्या है, तो पेनिनसुलर इंडिया में कुछ रीजन्स के बारे में पढ़ना है। उन रीजन्स के क्या नाम है? तो उन रीजन्स के नाम है जैसे कि अरावली रीजन आ जाता है इसी पर, मा, मा, मारवाड़ प्लेन जो है, मारवाड़ का मैदान जो है उसके बारे में बात करें, मालवा का पठार है, मालवा प्लेट्यू है, बुंदेलखंड प्लेट्यू है, बघेलखंड प्लेट्यू है, आपका छोटा नागपुर प्लेट्यू इसके अंदर आ जाता है, शिलोंग प्लेट्यू आ जाता है जिसमें गारो हिल्स, जयंतिया हिल्स, खासी हिल्स, ये सारा पार्ट हो जाता है। इसके अलावा बस्तर का रीजन आ जाता है, दंडकारण्य रीजन आ जाता है, विंध्य सतपुड़ा का रीजन पेनिनसुलर पार्ट में आता है, deccan plateau आ जाता है। इसके अलावा इसमें कर्नाटका प्लेट्यू आ जाता है जिसमें एक रीजन मलनद होता है, एक मैदान होता है, तेलंगाना प्लेट्यू है, विदर्भा प्लेट्यू है, वेस्टर्न घाट हिल्स हैं, ईस्टर्न घाट हिल्स हैं, पश्चिमी घाटी पहाड़ी, पूर्वी घाटी पहाड़ी है। पश्चिमी घाटी पहाड़ी को ही सह्याद्री बोलते हैं। इसमें से बहुत सारी रिवर्स निकलती हैं, बहुत सारे गैप यहाँ पर देखने मिलते हैं जिसमें बोर घाट गैप है, पाल घाट गैप है, थल घाट गैप है, शेनकोटा गैप है। इसके अलावा इसी पे बहुत सारी पीक्स पढ़नी होती है, जैसे अनाई मुडी पढ़नी है आपको, सरामती के बारे में देखना है। इसके अलावा एक और पीक होती है जिसको कहा जाता है आपका डोडा बेटा, ये नीलगिरी हिल्स इसी में आप देखते हैं। इसके अलावा जिंदगड़ा की बात की जाती है, निमलगिरी है, महेंद्रगिरी है, ईरा मल्ला है, नाला मल्ला है, पालकोंडा है, वेलकोंडा है, आपका इसी के अंदर एक और जो है जवाड़ी हिल्स आ जाती हैं। और आप और भी इसको देखेंगे तो यहीं पर आपको पलनी हिल्स भी देखने मिलती हैं। तो ये सारी चीज़ें किसका पार्ट हैं? ये है peninsular plateau का पार्ट। तो इस peninsular plateau में बहुत सारे रीजंस हैं और इन रीजंस को जब हम अच्छे से क्लियर करेंगे तो यहाँ से मोस्टली आंसर्स क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, तो वो आपको बन जाएंगे।
बिल्कुल गोंडवाना लैंड का पार्ट है, पूरा इंडिया ही गोंडवाना लैंड से निकला हुआ है। तो जियोलॉजिकल इसकी हिस्ट्री भी समझेंगे तो उससे भी आपको यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो अभी जस्ट हमने ये देखा है कि भाई इंडिया का कौन सा ऐसा पार्ट है जिसको हम स्टडी करने जा रहे हैं। तो एक ऐसा पार्ट जो बीचों बीच पड़ता है, जिसमें मोस्टली इंडिया का पार्ट है और ये सबसे पुराना है। जियोलॉजिकली देखा जाए तो ये सबसे पहले यही बना था। मतलब जैसे जैसे पृथ्वी का निर्माण हुआ है तो प्री कैम्ब्रियन एरा के समय जो चीज़ बन गई थी, जो सबसे पुरानी है आज इंडिया के अंदर, क्योंकि हिमालय इसको क्या बोला जाता है, यंग फोल्ड माउंटेन्स है। भारत के जो मैदान बने हुए हैं वो और भी जल्दी बने हैं, मतलब 11 मिलियन वर्ष पहले, लेकिन 4.5 बिलियन, अगर बिलियन का मतलब होता है 100 करोड़, तो लगभग ऐसे जो 450 करोड़ साल पहले जो बने हैं उनको कहा जाता है पेनिनसुलर पार्ट। तो आज हम उसी को फोकस करने वाले हैं। तो देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें होंगी। तो शुरू करते हैं सेशन को और बात करते हैं। तो देखा जाए तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो peninsular plateau is the oldest and the largest physiographical division of India. यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि अगर हम पेनिनसुलर प्लेट्यू की बात करें तो सबसे ओल्डेस्ट है, क्योंकि इसकी एज 4.5 बिलियन के अराउंड है। तो यहाँ पर ये बात याद रखना है। इसके अलावा लोकेशन और एक्सटेंड की बात करें तो यहाँ पर जो हम देख रहे हैं इसमें लोकेशन और एक्सटेंड क्या बता रहा है, ये वाला जो रीजन आपको दिख रहा है जिसमें deccan plateau आ गया, सेंट्रल हाईलैंड आ गया, वेस्टर्न घाट हिल्स आ गई, ईस्टर्न घाट हिल्स आ गई, ये वाला जो रीजन है इसको पढ़ना है। और थोड़ा सा यहाँ मेघालय में जाने के बाद आपको शिलोंग प्लेट्यू भी मिलता है, तो शिलोंग प्लेट्यू भी इसी का पार्ट हो जाता है। तो ये सारी चीजें आप इसके अंदर पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि क्या है, peninsular plateau is the oldest and the largest physiographical unit of India. सबसे बड़ा अगर पार्ट इंडिया के अंदर आज भी देखा जाए तो वो कौन सा है, वो है आपका पेनिनसुलर इंडिया, जिसको प्रायद्वीप भारत कहा जाता है। लोकेशन और एक्सटेंट की बात करें तो peninsular plateau lies to the south of northern plains of India. जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है वो कहाँ पे पड़ता है, साउथ में पड़ता है, नॉर्दर्न प्लेन्स ऑफ इंडिया। जो भारत के मैदान है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपको प्लेन्स दिखेंगे। ये जो मैदान है इसके साउथ में जो रीजन है इसी को तो क्या कह देंगे आप, पेनिनसुलर प्लेट्यू कह देंगे। तो ये साउथ में आ जाता है। तो peninsular plateau lies to the south of the northern plains of India and it is bordered on all side by the hill ranges, और ये तीनों तरफ से हिल से कवर्ड है। Delhi ridge in the north west extension of Aravallis. Delhi ridge जो है, मतलब इसको अगर आप इस तरीके से मैप पर बनाकर कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे कि ये वाला जो पार्ट है इसको हम कह रहे हैं कि ये क्या है, पेनिनसुला पार्ट है। अब इसी में कुछ कुछ हिल्स आ जाती हैं, जैसे कि यहां पर अगर हम देखेंगे तो इसका एक पार्ट है जो अरावली से कनेक्टेड है, और अरावली कहां से चालू हो जाता है, तो अरावली पालनपुर से न्यू दिल्ली तक फैला हुआ है, तो इसी से लगा हुआ एक्सटेंशन है। तो हम यहाँ पर इसके एक्सटेंशन में न्यू दिल्ली का नाम भी लिख रहे हैं, Delhi ridge in the north west extension of Aravallis. The Rajmahal hills in the east. Rajmahal ही की बात करें तो राजमहल पहाड़ियां यहां आ जाती हैं, ये राजमहल पहाड़ी, घरजट पहाड़ी, ये सारी चीजें इसके इस तरफ आती हैं। तो यहाँ पर उड़ीसा के आसपास, झारखंड के पास ये जो है आपको राजमहल हिल्स मिल जाएंगी। इसके बाद अगर हम बात करें Gir range in the west, Gir की अगर हम बात करें तो गिर यहाँ पर है जहाँ पे गिर लॉयंस होते हैं, तो गिर की बात भी कर रहे हैं हम। इसके अलावा the cardamom hills in the south, और यहीं पर नीचे जाने पर आपको क्या मिलेगा, कार्डमम हिल मिलेगा, कार्डमम हिल्स मिलेंगी जिनको इलायची की पहाड़ी कहा जाता है। ये तमिलनाडु के रीजन्स में जाने के बाद मिलती है। इसी के ऊपर आपको क्या मिलेगी, तो इसी के ऊपर अन्नामलाई हिल्स मिलेगी, अन्नामलाई के ऊपर नीलगिरी हिल्स मिलेगी, नीलगिरी के इस तरफ जो है आपको जवाड़ी हिल्स मिलेगी। यहाँ आंध्र प्रदेश में ईरा मल्ला है, नाला मल्ला है, पालकोंडा वेलकोंडा है, यहाँ पर महेंद्रगिरी है, यहाँ पे निमलगिरी है, ऐसी बहुत सारी हिल्स हैं यहाँ पे। इसमें भी आप देखेंगे तो यहाँ पर त्र्यंबक हिल्स पड़ती हैं जहाँ से गोदावरी निकलती है, फिर महाबलेश्वर आ जाता है जहाँ से कृष्णा निकलती है, उसके बाद ब्रह्मगिरी रेंज आ जाते हैं जहाँ से कावेरी निकलती है। तो ये सब इसी का पार्ट है और इसी के अंदर बहुत सारी चीजें और भी निकलती हैं। तो यहाँ पे एक्सटेंशन आप इस तरीके से बता सकते हैं, constitute the outer extent of peninsular plateau. तो आपको जब बताना होगा तो ये तो मैंने डायग्राम्स के थ्रू बताया है, तो आप वहां पे डायग्राम भी बताइए कि भाई डायग्राम के हिसाब से इसके इस तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ मालवा मिल जाएगा, मालवा प्लेट्यू। यहाँ पर आप देखेंगे तो बुंदेलखंड है, उत्तर प्रदेश यूपी में आ जाता है। फिर बघेलखंड है, बघेलखंड की अगर हम बात करें तो ये मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में आ जाता है। और उसी के ऊपर है छोटा नागपुर प्लेट्यू। इसी छोटा नागपुर प्लेट्यू में दो हिल्स हैं, इनमें जो है आपका एक हजारीबाग हिल्स है और एक रांची हिल्स है। तो रांची हिल्स या रांची प्लेट्यू और हजारीबाग प्लेट्यू के बीच में से एक नदी निकलती है जिसको आप कौन सी रिवर कहते हैं, दामोदर रिवर कहते हैं। तो दामोदर रिवर भी इसी का पार्ट है। उसी के नीचे आने पर आपको बस्तर प्लेन मिलेगा, दंडकारण्य रीजन मिलेगा, सतपुड़ा विंध्य मिलेंगी, deccan plateau, विंध्य प्लेट्यू, इसके अलावा उसी के नीचे आपको जो है कर्नाटका प्लेट्यू मिलेगा, तेलंगाना और विदर्भा रीजन। ये सारी चीजें से आपका पूरा का पूरा पेनिनसुला है। तो यहाँ पर हमने वही चीज डिफाइन करी है कि भाई एग्जाम में पूछा जाए तो इसका लोकेशन एक्सटेंट क्या बताएंगे आप, तो लोकेशन एक्सटेंट उस तरीके से आप डिफाइन कर सकते हैं। तो प्रायद्वीप पठार भारत की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी भौतिक इकाई है। स्थान और विस्तार की बात करें तो प्रायद्वीप पठार भारत के उत्तरी मैदानों में उत्तरी मैदानों के दक्षिण में स्थित है। मतलब ऊपर की तरफ क्या था, तो ऊपर मैदान है और नीचे की तरफ आपका क्या आ जाते हैं, तो प्रायद्वीप आ जाते हैं। ये सभी तरफ से पहाड़ी श्रृंखलाओं से घिरे हुए हैं। उत्तर पश्चिम में दिल्ली रिज अरावली का विस्तार से, पूर्व में राजमहल की पहाड़ियां, पश्चिम में गिर रेंजेस, दक्षिण में इलायची की पहाड़ियां प्रायद्वीप पठार की बाहरी सीमा को बनाती है। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा प्रायद्वीप आपका पूरा कंस्ट्रक्ट होता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो इसकी जियोलॉजिकल History की बात करते हैं, इसके भूगर्भिक इतिहास की बात करते हैं। तो इसके भूगर्भ इतिहास की बात करें तो मैंने आपको बताया था कि लगभग 4.5 बिलियन ईयर्स पहले जो है ये हमारा एक सिंगल लैंड मास हुआ करता था, जिसको क्या कहा जाता था, इसको पेंजिया कहा जाता था। पेंजिया से ही दो टुकड़े हुए, एक ऊपर का पार्ट बना जिसका नाम था लॉरेशिया और एक नीचे पार्ट बना जिसका नाम था गोंडवाना। और इसी गोंडवाना से निकलकर बहुत सारी चीजें बनी। जैसे इस अंगारा से क्या बना था, तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि भाई अंगारा जो होता है, जब मैंने फिजियोग्राफिकल डिवीजन बताया था तब ये मैंने चीज पढ़ाई हुई है। तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि जो ऊपर वाला लैंड मास है, इसी अंगारा से क्या निकला, नॉर्थ अमेरिका, इसी से निकला आपका यूरोप और एशिया, जिसको क्या कहा जाता है, यूरेशिया। और इस यूरेशिया में क्या नहीं था, इंडिया नहीं था। मतलब आज एशिया में इंडिया आता है, लेकिन जो इससे पार्ट निकला उसमें इंडिया नहीं था। और यहां पर अगर हम बात करेंगे इस गोंडवाना से क्या निकला, तो इसी से निकला South America, Africa, India, Australia, Antarctica. तो इसी के कुछ अलग-अलग हिस्से होते चले गए, ये और टूटता चला गया। और इसके टूटने के बाद लॉरेशिया से देखो यहाँ पर ये पहले इस तरीके से टूटा था, फिर इसके और फर्दर ब्रेकेज हुए। तो ये जब और ज्यादा टूटा तो इसी से एक ये बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट का पार्ट बना जिसको नॉर्थ अमेरिका कहते हैं, जिसमें आज कनाडा आ जाता है, यूएसए आ जाता है, मैक्सिको आ जाता है। इसके अलावा ये वाला जो बड़ा भू हिस्सा बना, इसी को आप क्या कहते हैं, तो इसको ही आप आज यूरोप का पार्ट कहते हैं। और यूरोप और एशिया कनेक्टेड है। आज आप रशिया देखेंगे तो रशिया यूरोप में भी आता है, एशिया में भी आता है, लेकिन इसमें इंडिया नहीं था। इंडिया किससे निकला, तो गोंडवाना से निकला। इसी गोंडवाने का एक हिस्सा इस तरफ गया जो क्या कहलाया, साउथ अमेरिका। एक और बड़ा हिस्सा बना जिसको आपने कहा अफ्रीका। इसके अलावा एक ये जो पार्ट था ये था इंडिया, और ये बन तो पहले ही गया था, टूटा इससे अलग। तो इसमें जो ये सबसे पहले बना है 4.5 बिलियन ईयर्स पहले, इसी को आप क्या बोल देते हैं, इसी को आप पेनिनसुला बोल देते हैं।
तो जब आप पेनिनसुलर इंडिया पढ़ते हैं तो जियोलॉजिकल History आपको बताती है कि भाई ये ऑस्ट्रेलिया नीचे गया और यही इंडिया धीरे धीरे ड्रैग होते हुए ऊपर जाकर इससे मिल गया। तो आज इंडिया आपको यूरोप और एशिया के साथ कनेक्टेड दिखता है, लेकिन ये पहले अलग था, तो यही इंडिया धीरे धीरे ऊपर जाकर ड्रैग हुआ है। तो इसमें अगर हम जियोलॉजिकल History की बात करें तो peninsular plateau is a table land which contains igneous and metamorphic rocks. इसमें आग्नेय चट्टान है और आपकी मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं। It is one of the oldest and most stable land mass of India, formed around 4.5 billion years ago. तो ये सबसे कैसा है, ओल्डेस्ट पार्ट है, सबसे पुराना भूभाग है भारत का, तो 4.5 बिलियन ईयर्स पहले बन गया है। इसके बाद अगर हम बात करें during its journey northward after breaking from the rest of Gondwana, देखिए जब ये गोंडवाना से टूटा और इस जब ये इस तरफ जा रहा था, इसकी बात कर रहे हैं, the Indian plate passed over a geological hotspot, the hotspot are volcanic regions. और ये कहां से पास हुए? कुछ वॉल्केनिक रीजन से पास हुए जिनको हॉटस्पॉट्स कहा जाता है। और इन हॉटस्पॉट्स के कनेक्शन में आने के कारण इनमें कई तरह के जो है वॉल्केनिक इरप्शन हुए और कई तरह के पार्ट्स जो होते हैं उनमें चेंजेस भी आए हैं। तो प्रायद्वीप पठार एक टेबल लैंड है जिसमें आग्नेय और कायांतरित चट्टाने हैं। ये भारत के सबसे पुराने और सबसे स्थिर भूभागों में से एक है और लगभग साढ़े चार अरब साल पहले बना हुआ है। गोंडवाना के बाकी हिस्सों से अलग होकर उत्तर की ओर अपनी यात्रा के दौरान भारतीय प्लेट एक भूगर्भिक हॉटस्पॉट के ऊपर से गुजरी और गर्म स्थान ज्वालामुखी क्षेत्र है। तो जो हॉटस्पॉट जो क्षेत्र था वो आपका क्या था, वहां पर आपको देखने मिलता है कि वहां पर बहुत सारा लावा का इरप्शन हुआ। तो लावा का जो इरप्शन हुआ उसके कारण यहाँ पर जो प्लेट्यू बना है उसमें आपको ब्लैक सॉइल भी देखने मिलती है, जहां से बसाल्ट मिला। जैसे deccan plateau की बात करें तो वहां पूरा का पूरा ब्लैक सॉइल वाला रीजन है, तो वो इसी टाइम पर जो वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है उसके कारण ये रीजन फॉर्म हुए हैं। तो अगर हम बात करें तो ये कितना एरिया कवर करता है, तो it covers a total area of 16 lakh square kilometre. जैसे इंडिया का पूरा एरिया देखेंगे तो 32 लाख है, उसमें 16 लाख किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर केवल पेनिनसुला का है। इसके अलावा the average height of the plateau is 600 to 900 metre above mean sea level, varies from region to region. अब इसी में जो सबसे हाईएस्ट पीक है उसकी हाइट देखेंगे तो 2695 मीटर है। ये जो पीक है मैं ये बता रहा हूं अनाईमुडी की। इसी में आ जाता है गुरु शिखर भी। गुरु शिखर की हाइट देखेंगे तो 1722 मीटर है। इसी के अंदर एक और पीक आती है जिसका नाम है धूपगढ़। धूपगढ़ की हाइट देखेंगे तो 1350 मीटर मिलेगी। इसके अलावा जिंदगढ़ा जिसकी 1390 मीटर मिलेगी। तो ऐसे अलग अलग हाइट्स की चीज होती है।
हॉटस्पॉट क्या होता है? हॉटस्पॉट एक ऐसी जगह होती है कि जो बेसिकली प्लेट, जैसे आप देखते हैं जापान जो है, जापान एक ऐसी प्लेस है जो तीन प्लेट्स के ज्वाइंट्स पर टिकी हुई है। तो कोई भी प्लेट हिलती है तो जापान में क्या होता है, वॉल्केनिक इरप्शन हो जाता है या फिर वहां पे भूकंप आ जाते हैं। तो हॉटस्पॉट एक ऐसा रीजन होता है जहां से बहुत सारी चीजें क्रिएट होती हैं या बहुत सारे प्लेट्स की एक्टिविटीज होती हैं। तो हॉटस्पॉट वैसा प्लेस होता है। जैसे आपके मोबाइल में भी हॉटस्पॉट होता है, तो आप किसी चीज को वहां से कुछ सोर्स प्रोवाइड कर रहे होते हैं। ऐसी अर्थ के अंदर भी कई तरह के जहां पर एक्टिव रीजन्स होते हैं जहां से वॉल्केनिक इरप्शन हो सकता है, ज्वालामुखी का उद्गार हो सकता है, ऐसे रीजन्स को आप हॉटस्पॉट कह देते हैं। तो ये जब प्लेट यहां से जा रही थी, तो हम यहां पर देखिए, ये जब इंडियन प्लेट जा रही है धीरे धीरे, तो इंडियन प्लेट के अंदर बहुत सारे चेंजेस आए हैं। तो ये रास्ते में आने पर ये हॉटस्पॉट रीजन पे जब टकरा रही थी तो यहाँ पे बहुत सारे वॉल्केनिक इरप्शन हुए। इन वॉल्केनिक इरप्शन के कारण ही यहाँ पर अलग अलग चीजें क्रिएट हुई हैं, चाहे वो विंध्याचल हो, चाहे सतपुड़ा हो, चाहे आपका वेस्टर्न घाट हिल्स हो, इनके पीछे भी ये रीजंस बताए जाते हैं। तो ये जो है आपको जियोलॉजिकल हिस्ट्री पता चल गई। फीचर्स में हमने ये बात कर ली कि इनकी हाइट इतनी है, तो इसका कुल क्षेत्रफल 16 लाख वर्ग किलोमीटर है और भारत का कुल थ्री बत्तीस लाख है। Three two eight seven two six three square kilometre ये एग्जैक्ट एरिया है इंडिया का। और इस इंडिया के एरियाज में बहुत सारा पार्ट किसका आ जाता है, तो पेनिनसुलर पार्ट आ जाता है। पठार की औसत ऊंचाई 600 से 900 मीटर है और क्षेत्र में क्षेत्र से क्षेत्र में भिन्न होती है, मतलब अलग अलग रीजन्स पे जाने पर आपको अलग अलग चीजें मिलेंगी। जैसे नर्मदा रीजन है तो वो क्या है, नर्मदा के जो है उसको रिफ्ट वैली कहा गया, उसको भ्रंश घाटी कहा गया, तो उसकी हाइट काफी कम है। लेकिन वहीं पर अगर हम अनाईमुडी की बात करें उसकी हाइट ज्यादा है, तो कहीं ऊपर भी है कहीं नीचे भी है, इस तरह का पार्ट है। इसके अलावा most of the peninsular rivers flow west to east indicating its general slope. तो ये बताया जाता है कि जो भाई इंडिया का पेनिनसुला है वो थोड़ा सा झुका हुआ है किस तरफ, ईस्ट की तरफ, इसलिए इंडिया की जो मोस्टली रिवर्स है, आगे चलकर हमको ड्रेनेज सिस्टम भी पढ़ना है, रिवर सिस्टम भी पढ़ना है, तो सारी रिवर्स कहां पर जाकर गिरती हैं, तो पूरी की पूरी रिवर्स जो है वो आपका ईस्ट की तरफ जाकर गिरती हैं, जो दर्शाती हैं कि पेनिनसुलर प्लेट्यू का जो स्लोप है, स्लोप कहां पर है, वो ईस्ट साइड है, तो वेस्ट टू ईस्ट है। और आपने देखा होगा पानी हमेशा हाई लेवल से लो लेवल जाता है, तो जहां पर स्लोप ज्यादा होगा वहां पर ऑब्वियस जाएगा। इसके अलावा Narmada Tapti are the exception which flow from east to west in a rift valley and rift is caused by divergent boundary. अब जो नर्मदा और ताप्ती है वो उल्टी डायरेक्शन में जाती हैं, तो वो क्यों जाती हैं, क्योंकि वो रिफ्ट वैली का फॉर्मेशन करती हैं। Peninsular plateau is an aggregation of several smaller plateaus, hill ranges, interspersed with river basins and valley. तो peninsular plateau में सिर्फ आप प्लेट्यू नहीं बोल सकते, वहां पर हिल्स भी हैं, वहां पे कुछ प्लेन रीजन्स भी हैं, वहां पर आपका वैली रीजन भी है। तो इन सारी चीजों का समावेश है, इन सारी चीजों का एक कॉम्बिनेशन है आपका peninsular plateau.
तो इसमें अगर हम बात करें तो अधिकांश प्रायद्वीप नदियां पश्चिम से पूर्व की ओर बहती हैं, जो इसके सामान्य ढलान का संकेत देती हैं। नर्मदा ताप्ती अपवाद हैं, एक्सेप्शन है, जो पूर्व से पश्चिम की ओर एक भ्रंश में प्रवाहित होती हैं, विभिन्न सीमा के कारण दरार होती है। और प्रायद्वीप पठार कई छोटे पठारों, नदी घाटियों और, और घाटियों से घिरी पहाड़ी श्रृंखलाओं का समूह है। गुरु शिखर तो अरावली का पीक पॉइंट है, बिल्कुल सही है। अगर आप बात करेंगे तो पेनिनसुलर इंडिया के अंदर गुरु शिखर को भी, मतलब आप अरावली को भी लेकर चलेंगे, आप मालवा को भी लेकर चलेंगे। मतलब अगर आपसे कोई पूछ लिया जाए कि भाई गारो हिल्स किसका पार्ट है, तो आप बोलेंगे पेनिनसुलर प्लेट्यू का। खासी हिल्स किसका पार्ट है, तो पेनिनसुलर प्लेट्यू का। अगर आपसे पूछ लिया जाए अरावली किसका पार्ट है, तो ये भी उसी की एक बाउंड्री रेंज बनाता है जो पेनिनसुलर का पार्ट हो जाता है। तो गुरु शिखर उसकी हाईएस्ट पीक है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको जो दिख रहा है इसमें यहाँ पर हिमालयाज हो जाते हैं या ट्रांस हिमालय है, यहाँ पे इंडो गैंगेटिक प्लेन का रीजन है। लेकिन ये जो रीजन्स हैं ये आपको पेनिनसुला के पार्ट हैं, सेंट्रल हाईलैंड। और इसी सेंट्रल हाईलैंड में आपका ये एक रेंजेस हैं जो गुजरात के पालनपुर से चालू होकर दिल्ली तक जाते हैं। मोस्टली राजस्थान वाले रीजन्स को आप देखेंगे तो आप कभी राजस्थान से दिल्ली की तरफ जाएंगे तो पूरे रास्ते भर आपको क्या मिलेगी, अरावली माउंटेन्स मिलेंगे। तो अरावली ये है, इसी अरावली में माउंट आबू जो है आता है और उसकी पीक है आपकी गुरु शिखर। इसके अलावा आपको यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ पे ईस्टर्न घाट्स जो हैं ये रीजन, ये वाले आपके वेस्टर्न घाट। इसके अलावा ये पूरा का पूरा आपका सेंट्रल हाईलैंड हो गया, ईस्टर्न हाईलैंड्स हो गए। तो ये सारी रीजंस किसके अंदर आ जाती हैं, फिजियोग्राफिकली आप इसके अंदर पढ़ते हैं। तो अगर हम फिजियोग्राफिकल डिवीजन करें, इसका भौगोलिक विभाजन करें, तो हम देखते हैं on the basis of prominent relief broad groups the central highland, ये जो है पेनिनसुलर का पार्ट है, deccan plateau इसका पार्ट है, इसके अलावा नॉर्थ ईस्टर्न प्लेट्यू ये भी इसका पार्ट हो जाता है। तो प्रमुख राहत व्यापक समूहों के आधार पर हम इसको तीन पार्ट्स में देख सकते हैं। सेंट्रल हाईलैंड जिसको आप केंद्रीय उच्च प्रदेश भी बोलते हैं, इसके अलावा दक्कन का पठार और तीसरा उत्तर पूर्वी पठार। तो आप इसको फिजियोग्राफिकली जब आप क्या चीज पढ़ रहे हो, पेनिनसुलर प्लेट्यू पढ़ रहे हो, तो इस तरीके से तीन रीजंस में इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो आप देखिए इसमें सबसे पहली बात करते हैं सेंट्रल हाईलैंड की। तो भाई सेंट्रल हाईलैंड मतलब क्या है, केंद्रीय उच्च प्रदेश।
अब ये जो पार्ट है आप यहाँ पर मैप पे देखेंगे तो इस मैप को देखिए, तो इसमें आपको दिख रहा है कि भाई ये सेंट्रल हाईलैंड का ये वाला पार्ट है जो कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है। तो इसमें क्या क्या आ जाता है तो उस पर भी नजर डाल लेते हैं। तो सबसे पहले सेंट्रल हाईलैंड की बात कर रहे हैं, तो the northern segment of the peninsular plateau is known as central highland and these highland consist of Marwar upland और प्लेट्यू। इसमें मारवाड़ प्लेट्यू आ जाता है जो मारवाड़ मारवाड़ी रीजन जो कहलाता है राजस्थान के अंदर। इसके अलावा मध्य भारत पठार आ जाता है, ये कहाँ आता है तो ये इसका बहुत सारा रीजन एमपी के अंदर भी आता है और साथ साथ राजस्थान के अंदर भी आता है। जो आपका ग्वालियर वाला बेल्ट है, आपका भिंड मुरैना श्योपुर वाला जो बेल्ट है, इसके अलावा आप कोटा वाला जो रीजन है ये भी मध्य भारत पठार में आता है। फिर मालवा पठार जो है, ये मालवा प्लेट्यू है, ये पूरा का पूरा उज्जैन, इंदौर ये वाला रीजन जो है इसके अंदर आ जाता है। फिर बुंदेलखंड, ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के अंदर आ जाता है। उत्तर प्रदेश के कई डिस्ट्रिक्ट्स मान लीजिए, इसमें चित्रकूट मान लीजिए, इसमें हमीरपुर है, बांदा है, इसके अलावा झांसी आ जाता है, ललितपुर आ जाता है, जालौन आ जाता है। मध्य प्रदेश में जो खजुराहो वगैरह वाला रीजन है, इसके अलावा दतिया वाला रीजन है और पन्ना आ जाता है, ये सारे रीजन्स बुंदेलखंड में आ जाते हैं। बघेलखंड का रीजन जो है ये एमपी में भी आता है, यूपी में भी आता है और छत्तीसगढ़ में भी आता है। और छोटा नागपुर प्लेट्यू, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका, इसी के अंदर सेंट्रल हाईलैंड के अंदर ये ऐसा पार्ट है जहां पे सारे मिनरल्स मिलते हैं। ऐसा कोई मिनरल नहीं है कि वो आपका अवेलेबल नहीं होगा। This is a live class, कोई भी इशू है तो पूछ सकते हैं। तो देखिए छोटा नागपुर प्लेट्यू जो है इंडिया का सबसे ज्यादा मिनरल रिच प्लेस है, मतलब सबसे ज्यादा खनिज जो है समृद्ध क्षेत्र है। जितनी भी आप इंडस्ट्रीज उठाकर देख लीजिए बड़ी से बड़ी, वो आपको छोटा नागपुर प्लेट्यू के आसपास मिलेगी, जो रांची प्लेट्यू और हजारीबाग प्लेट्यू के मिल के आसपास मिलती है। इन्हीं के से बीच में से एक रिवर निकलती है जिसका नाम मैंने आपको बताया था दामोदर रिवर है। तो यहां पर इन चीजों में आप बांट सकते हैं सेंट्रल हाईलैंड को। तो पूरा का पूरा पेनिनसुलर प्लेट्यू को आप तीन पार्ट में बांट रहे हैं, central highland, Deccan plateau, north eastern plateau. और जब आप इसकी बात कर रहे हैं सेंट्रल हाईलैंड की, तो सेंट्रल हाईलैंड में क्या आ जा रहा है, मारवाड़, मध्य भारत, मालवा, बुंदेलखंड, बघेलखंड और छोटा नागपुर। तो यहाँ पर मारवाड़ अपलैंड, मध्य भारत का पठार है, ये भी इसमें आप कंसिडर कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम थर्ड पार्ट की बात करें तो ये मालवा का पठार, चौथा बुंदेलखंड का पठार, पांचवा बघेलखंड और सिक्स्थ है छोटा नागपुर। तो ये इस तरीके से आप सारे रीजंस को यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आ रही होगी। अब देखिए दूसरा पार्ट है deccan plateau. Deccan plateau की बात करें तो डेक्कन प्लेट्यू कैन बी ये ये वाला रीजन देखिए, ये महाराष्ट्र वाला जो रीजन आ जाता है इसी को डेक्कन कहा जाता है या डक्कन का पठार कहा जाता है। तो डेक्कन रीजन जो है यहाँ पर ये बहुत फेमस है, ये बताया जाता है बसाल्टिक लावा से बना है।
देखिए आपने अभी थोड़ा सा फिजिकल Geography वाला पार्ट नहीं पढ़ा है, लेकिन कुछ बेसिक चीज मैं आपको बता रहा हूं जो इससे जुड़ी हुई है, इनको ध्यान से देखिए। जब भी आपका लावा का लावा इरप्ट होता है, लावा क्या होता है, तो मैग्मा जब तक अर्थ के अंदर भरा होता है तो उसको मैग्मा कहते हैं, जब बाहर निकल आता है तो उसको लावा कहते हैं। तो लावा जो है अगर एसिडिक होता है, एसिडिक का मतलब अम, अम्ल प्रकार का होगा, तो वो बनाएगा माउंटेन्स, बड़ी बड़ी पीक्स होती हैं। वो जब भी उसका इरप्शन होगा तो वो बहुत ज्यादा फैलेगा नहीं, वो एकदम एक के ऊपर एक जमता जाएगा। लेकिन जब बेसिक लावा होता है, मतलब आपका क्षार होता है वो, तो वो बनाता है प्लेट्यू, वो क्या होता है, फैल जाता है। तो एसिड लावा से बनते हैं माउंटेन्स और बेसिक लावा से बनता है प्लेट्यू, पठार। तो ये जो deccan plateau बना है ये बसाल्टिक लावा से बना है। और आपसे इससे आपका आपसे एग्जाम में इसका नेचर पूछ लिया जाए कि भाई ये एसिडिक बिहेवियर है या बेसिक बिहेवियर, तो बसाल्ट जो होता है वो बेसिक नेचर का होता है। और इसके अंदर एक चीज पाई जाती है जिसको कहा जाता है टाइटेनी फेरस मैग्नेटाइट। टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट के कारण इसके अंदर मैग्नेटाइट मतलब आयरन होता है, इसके अलावा जो है इसका कलर ब्लैक होता है। तो ये जो है इस रीजन में आपको कौन सी सॉइल मिलेगी, ब्लैक सॉइल मिलेगी, जो कि बहुत अच्छी होती है कॉटन प्रोडक्शन के लिए। तो कपास उगाया जा सकता है, शुगर केन के लिए और सिट्रस फ्रूट्स के लिए। आप देखिए नागपुर के ऑरेंज काफी फेमस है, तो खट्टे फलों के लिए भी बहुत फेमस है। अंगूर के लिए नासिक बहुत फेमस है, शुगर केन के लिए महाराष्ट्र फेमस है। इसके अलावा कॉटन प्रोडक्शन में भी महाराष्ट्र बहुत जाना जाता है। कुछ रीजन इसका गुजरात और मध्य प्रदेश में भी आता है, तो वहां पर भी कॉटन प्रोडक्शन काफी होता है। वैसे गुजरात सबसे ज्यादा अभी लीडिंग प्रोड्यूसर है, शुगर केन के भी प्रोडक्शन में है। तो ये deccan plateau की बात की जा रही है। तो यहाँ पर आपको बात समझ में आ रही होगी। तो deccan plateau की बात करें तो Deccan plateau can be sub divided as follow. इसको भी हम बांट सकते हैं। इसके अंदर एक प्लेट्यू है जिसको Maharashtra plateau, Karnataka plateau, Telangana plateau, Chhattisgarh plain. इस तरीके से हम पूरा का पूरा दक्कन के पठार को डिवाइड कर सकते हैं। इसमें महाराष्ट्र आ गया, कर्नाटका आ गया, तेलंगाना आ गया और छत्तीसगढ़ आ गया। तो यहां पर देख लीजिए महाराष्ट्र पठार, कर्नाटक पठार, तेलंगाना पठार और छत्तीसगढ़ का मैदान। इस तरीके से आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। इसके बाद देखिए north eastern plateau. North eastern plateau जो है ये आपका कहाँ आता है, तो मेघालय में आता है, मेघालय में आता है। तो आज जो हम पढ़ रहे हैं इसका एकदम बेसिक वर्जन पढ़ रहे हैं कि आपसे अगर पूछ लिया जाए कि भाई आप बताइए कि आपका जो peninsular plateau है वो कौन कौन से रीजन से मिलकर बना है, तो आप बताएंगे पहला सेंट्रल हाईलैंड, दूसरा deccan plateau और तीसरा नॉर्थ ईस्टर्न प्लेट्यू। मतलब पहला केंद्रीय उच्च प्रदेश, दूसरा जो है वो दक्कन का पठार और तीसरा जो रीजन है वो आपका नॉर्थ ईस्टर्न प्लेट्यू है। तो इस तरीके से आप इन तीन रीजन को डिफाइन कर सकते हैं। अब ये जो मेघालय प्लेट्यू है या मेघालय वाला रीजन है, इसी को क्या कहा जाता है, शिलोंग प्लेट्यू।
शिलोंग का पठार है। अब इसमें तीन हिल्स आती हैं, गारो, खासी और जयंतिया। इसी खासी जगह पर दो प्लेसेस हैं जिनको क्या कहा जाता है, मौसिन राम और चेरापूंजी, जो वर्ल्ड की सबसे ज्यादा वेटेस्ट प्लेस है, सबसे ज्यादा पानी गिरता है यहाँ पे, तो ये वर्ल्ड की सबसे वेटेस्ट प्लेस है। तो इसको Karbi Meghalaya plateau is an is an extension of main Indian peninsular plateau and are originally two different plateaus. इसमें करबी आंगलोंग प्लेट्यू था और मेघालय प्लेट्यू था, जो मिलकर अब करबी मेघालय प्लेट्यू कहलाता है। इसी को शिलोंग प्लेट्यू कहा जाता है। इसी पे ये जो देखेंगे ये थोड़ा सा डिफरेंट पार्ट है, लेकिन ये बताया जाता है पेनिनसुला का ही पार्ट था जो टूट कर कुछ आगे चला गया। तो यहाँ पर ये तीन हिल्स मिलती हैं, यहाँ पर ये तीन ट्राइब्स के नाम पर ही इसका नाम रखा गया। गारो, खासी, जयंतिया एक जनजाति है जो इस रीजन्स में मिल, देखने मिलती है। यहीं पर आपको दो चीजें मिलेंगी, एक है मौसिन राम और दूसरा है चेरापूंजी, ये भी इस रीजन में देखने मिलते हैं। तो ये बात समझ में आ गई आपको। इसके अलावा हिल रेंजेस ऑफ पेनिनसुला, इसी में आ जाता है अरावली, विंध्य, सतपुड़ा, छोटा नागपुर के अंदर भी आपको घरजट हिल्स मिलेगी, राजमहल हिल्स मिलेगी, ये ईस्टर्न घाट हिल्स और वेस्टर्न घाट हिल्स। तो ये आपको इतनी सारी हिल्स भी इसके अंदर पढ़नी है। तो अभी हमने क्या किया है, हमने अभी सबसे पहले इसका एक बेसिक क्लासिफिकेशन को देखने की कोशिश करी है। कैसे कोशिश करी है, तो देखिए जहां से हमने इसको डिवाइड करने की कोशिश की है, पहले हमें रीजंस तो पता चले, तब तो हम इनको एक एक रीजंस को अच्छे से बहुत डिफाइन कर पाएंगे। तो आज हम इसका बस एकदम बेसिक वर्जन समझ रहे थे कि भाई अगर हमारा ये फीचर्स क्या क्या थे पेनिनसुलर इंडिया के, ये देख लिए। इस सबसे पहले हमारी शुरुआत कहाँ से हुई थी देख लेते हैं उसको, फिर एक एक चीज मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए सबसे पहले हमने बात करी कि भाई हमारा पहला क्वेश्चन आया कि भाई पेनिनसुला क्या होता है। तो पेनिनसुला आप समझ गए कि भाई ऐसा कोई लैंडमास जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो, एक तरफ वाटर से कवर्ड हो, उसको आप पेनिनसुला कह देंगे, हिंदी में उसको प्रायद्वीप कह देंगे। ये एक चीज थी। अब देखिए इसी में हमने सबसे पहले इसको डिफाइन किया, इसकी जो है डेफिनेशन की बात करी कि भाई पेनिनसुला एक ऐसा लैंड होता है जो तीन तरफ से क्या होता है, तो तीन तरफ से आपका वाटर से सराउंडेड होता है और चौथी तरफ से क्या होता है, तो एक लैंड मास से कवर्ड होता है। और यहां पर अगर हम बात करें तो it is surrounded by Bay of Bengal in the east, Arabian Sea in the west, ये बात करी हमने। इसके बाद मैंने आपको रीजन बताया कि ये कहां आ जाता है। इसके बाद हमने जो है पेनिनसुला प्लेट्यू के बारे में बताई, लोकेशन कहाँ है इसका, स्थान और विस्तार की बात करी। फिर जियोलॉजिकल History की बात करी, History में भी पता चला 4.5 बिलियन ईयर्स पहले बना है, साढ़े चार अरब साल पहले बना है। इसके बाद जो है हमने इसके फीचर्स में देखा इसका एरिया कितना है, हाइट कितनी है। इसके बाद जो है हमने यहाँ पर बताया कि नर्मदा ताप्ती जो है इसमें एक्सेप्शन है, बाकी सारी रिवर्स आपकी वेस्ट टू ईस्ट मूव करती हैं, ये पढ़ा हमने। इसके अलावा जो है इसी के अंदर एक और चीज बात करी कि भाई कौन कौन से रीजन्स हैं, तो एक पता चला सेंट्रल हाईलैंड, दूसरा पता चला डेक्कन रीजन और तीसरा आपको पता चला एक नॉर्थ ईस्टर्न प्लेट्यू। तो यहां पर central highland, Deccan plateau, north eastern plateau की बात कर ली।
इसी में हमने फिर सेंट्रल हाईलैंड को देखा, तो सेंट्रल हाईलैंड के अंदर मारवाड़ अपलैंड, मारवाड़ के अलावा जो है मध्य भारत, मालवा, बुंदेलखंड, बघेलखंड और छोटा नागपुर आ जाता है। इसके अलावा deccan plateau के अंदर भी हमने देखा महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ प्लेन में डिवाइड कर सकते हैं। तो ये चार पार्ट्स इसके अंदर आ गए। इसके अलावा फिर नॉर्थ ईस्टर्न प्लेट्यू आ गए, जिसमें मैंने आपको बताया गारो खासी जयंती आ जाता है। इसी को करबी मेघालय प्लेट्यू भी कहा जाता है, नॉर्थ ईस्टर्न प्लेट्यू का उत्तर पूर्वी जो क्षेत्र है। इसके अलावा हिल रेंजेस ऑफ पेनिनसुला भी है। तो most of the hills and peninsular regions are of relict types. Relict मतलब रेसिडुअल हिल्स हैं जो एक समय पे काफी ऊंचे थे, धीरे धीरे उनके अंदर डेनुडेशन हो रहा है, घर्षण हो रहा है और उनकी हाइट कम होती जा रही है। They are the remnants of the hills and horst form many million years ago, जो बहुत साल पहले बने थे, धीरे धीरे उनमें काफी इरोजन हुआ है। The plateaus of the peninsular regions are separated from one another by these hill ranges and various river valleys. तो जो भी आपके प्लेट्यू हैं वो एक हिल से दूसरे हिल्स में जो है, मतलब इन रिवर्स के थ्रू जो भी इनसे रिवर्स निकलती हैं, क्योंकि यहाँ से बहुत सारी रिवर्स पढ़नी है आपको। चाहे इसमें नाम लिखें तो हम गोदावरी का नाम बता सकते हैं, कृष्णा का बता सकते हैं, तुंगभद्रा का बता सकते हैं, पेन्नार का बता सकते हैं आप, कावेरी का बता सकते हैं। इसके अलावा दामोदर है, नर्मदा है, ताप्ती है, माही है, ऐसी बहुत सारी रिवर्स हैं, बहुत सारे प्लेट्यूज भी हैं यहाँ पे, जो डायग्राम में मैंने आपको बताया कि भाई ये प्लेट्यू है, छोटा नागपुर प्लेस के पास राजमहल हिल्स हैं, घरजट हिल्स हैं, यहाँ पे अरावली हिल्स हैं, विंध्य हिल्स हैं, सतपुड़ा हिल्स हैं, सह्याद्री हैं। तो ऐसे कॉम्बिनेशन है और बहुत सारी रिवर्स भी हैं। तो प्रायद्वीप क्षेत्र की अधिकांश पहाड़ियाँ अवशेष प्रकार की हैं, अवशिष्ट पहाड़ियाँ हैं और वे कई लाख साल पहले बनी पहाड़ियाँ हैं और जो है अवशेष हैं, हॉर्स जिनको कहा जाता है। गारो खासी जयंती हिमालय का पार्ट है, नहीं है। पूर्वांचल हिमालय का अगर आप पार्ट पढ़ेंगे तो आपको ऊपर जो मिलेगा, मतलब पूर्वांचल हिमालय जो रीजन है वो थोड़ा सा आपको अरुणाचल वाले रीजन से नीचे आकर असम में मिलेगा, नागालैंड में मिलेगा, मिजोरम में मिलेगा, मणिपुर में मिलेगा, मेघालय में नहीं मिलेगा। मेघालय वाला जो पार्ट शिलोंग है वो आपका हिमालय का नहीं है, वो है पेनिनसुला का। इसके अलावा प्रायद्वीप क्षेत्र के पठार इन पहाड़ी श्रृंखलाओं, विभिन्न नदी घाटी एक दूसरे से अलग होते हैं। तो ये जो चीज़ थी हमने एकदम बेसिक फॉर्म में यहाँ पर पढ़ लिया है। होप आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी तरह के डाउट्स हैं तो इन पर पूछ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ अभी इस टेलीग्राम ग्रुप पर अपलोड हो जाएगी, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और भी कोई तरह के इश्यूज होंगे तो वो भी आप बिल्कुल बताएंगे। तो होप यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो thank you very much for watching this, have a great day.